हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम दीपक है और आप देख रहे हैं मेरा channel Sai academy for success. बच्चों, Political science की बहुत सारी वीडियो हमने ऑलरेडी बना दी है और ये जो सेकंड चैप्टर हमारा चल रहा है जिसमें हम बात कर रहे हैं दो ध्रुवीयता के अंत की, जिसमें सोवियत संघ का विघटन हो गया था। सोवियत संघ के विघटन होने के बाद और क्या-क्या कारण थे, मिखाइल गोर्बाचेव की नीतियाँ थी और बाकी बहुत सारे कारण थे सोवियत संघ के विघटन के, किस प्रकार सोवियत संघ की प्रणाली थी, ये सारी बातें हमने पिछले वीडियोस के अंदर डिस्कस कर ली हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर Political science की ट्वेल्थ क्लास की आप वो वीडियोस वहाँ से सारी देख सकते हैं ताकि आपको ये वीडियो समझ में आ जाए। आज बच्चों हम लोग डिस्कस करने वाले हैं शॉक थेरेपी के बारे में। शॉक थेरेपी क्या थी और इसके क्या परिणाम थे। थोड़ा शॉक थेरेपी बताने से पहले मैं आपको थोड़ी बातें बता दूं। जैसे हमें पता था कि पूरा विश्व जो है 1945 द्वितीय विश्व युद्ध के बाद दो भागों में बट गया था। एक था पूंजीवाद और दूसरा था साम्यवाद यानी समाजवाद। तो पूरे विश्व के सामने ये चुनौती थी कि वो कौन सी जो व्यवस्था है, वित्तीय व्यवस्था है, उसको अपनाएं। पूंजीवादी बच्चों आपको पता है कि वो प्राइवेट सेक्टर को इम्पोर्टेंस देने वाली थी, जबकि समाजवादी यानी साम्यवादी अर्थव्यवस्था वह अर्थव्यवस्था थी जो सरकारी नीतियों की ओर यानी सरकारी मजबूती को ध्यान में रखते हुए अपनी नीतियाँ बनाया करती थी। तो धीरे धीरे जैसी सोवियत संघ का विघटन हो गया तो सोवियत संघ के विघटन होने के बाद अमेरिका ने अपनी नीतियाँ बनानी शुरू कर दी और उसी में से एक नीति थी शॉक थेरेपी, जिसका जो शाब्दिक अर्थ होता है वो होता है आघात लगाकर उपचार करना। इसमें क्या किया गया था कि जो लोग सोवियत खेमे खेमे से आए थे या जो मिश्रित अर्थव्यवस्था वाले देश थे, उनको अमेरिका ने यह वादा किया था कि वो उनको हर संभव आर्थिक सहायता देगा, परंतु इसके लिए उन्हें पूंजीवाद को अपनाना होगा, अर्थात उन्हें निजी उद्योगों को महत्व देना होगा। इस बात से एक बात तो बिल्कुल साफ हो गई थी कि अमेरिका का वर्चस्व लगभग पूरे विश्व पर हो गया था और साम्यवाद और पूंजीवाद की इस लड़ाई में आई थिंक पूंजीवाद जीत गया था, क्योंकि सोवियत संघ का विघटन हो गया था। तो सोवियत संघ के विघटन के बाद से ही बहुत सारे देश लगातार और जल्दी से अपना विकास करना चाहते थे, लेकिन उस विकास को करने के लिए उन्हें बहुत ज़्यादा पैसों की यानी धन की आवश्यकता थी और धन उन्हें मिलेगा केवल दो संस्थाओं से, डब्ल्यू बी यानी कि वर्ल्ड बैंक, विश्व बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष अर्थात इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। लेकिन दोनों ही क्योंकि आ, काम करती थी अमेरिका की सलाह पर और इसमें सबसे ज़्यादा शेयर जो था वो अमेरिका का था, इसलिए भी इन दोनों ही कंपनियों ने या इन दोनों ही अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं ने प्रत्येक देश को ये सलाह दी कि अगर वे उनकी पॉलिसी को अपनाएंगे या उनकी सलाहों को अपनाएंगे तभी ही उन्हें आगे ऋण मिलेगा यानी उधार मिलेगा। तो प्रत्येक देश क्योंकि विकास करना चाहते थे और ख़ास तौर पर सोवियत संघ से अलग हुए देश या फिर वे देश जो सोवियत संघ के खेमे में शामिल थे, वो अपना विकास तेज़ी से करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने बिना झिझक अमेरिका यानी आईएमएफ और डब्ल्यूबी यानी वर्ल्ड बैंक, इन दोनों की नीतियों को स्वीकार कर लिया बच्चों। तो यहाँ पर सबसे पहले हम डेफिनेशन देख लेते हैं कि शॉक थेरेपी क्या थी। तो शॉक थेरेपी का अर्थ होता है झटका देकर इलाज करना, अर्थात साम्यवादी व्यवस्था को पूर्ण रूप से समाप्त करना और सरकारी संपत्तियों का निजीकरण कर देना और मुक्त बाजार की नीति को अपनाना। इस इन्हीं तीनों पॉलिसी को हम लोग पूंजीवाद भी कह सकते हैं या शॉक थेरेपी कहते हैं। शॉक थेरेपी इस बात पर आधारित थी कि विकास के लिए पूंजीवादी मॉडल आवश्यक है, इसीलिए सरकारी उद्योगों को तुरंत समाप्त करना आवश्यक है। शॉक थेरेपी के बहुत सारे परिणाम हुए। तो आइए देख लेते हैं शॉक थेरेपी के क्या परिणाम रहे और किस तरीके से विश्व को एक तरीके से बदल कर रख दिया शॉक थेरेपी ने। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर पहला पॉइंट देखो आपके सामने आ भी गया होगा। पहला पॉइंट लिखा है शॉक थेरेपी से इस क्षेत्र में उद्योग बंद हो गए, यानी कि सार्वजनिक उद्योग बंद हो गए और निजी उद्योग स्थापित होने शुरू हो गए, इसलिए बड़ी संख्या में लोग बेरोजगार हो गए। अगर कुछ इसमें देखो बच्चों मिस्टेक्स हैं बहुत सारी, मैं देख रहा हूँ क्योंकि मैंने खुद ही टाइप किया था इसको, तो अगर वो ये मिस्टेक्स आपको लग रही हैं तो मैं जो बोल रहा हूँ हिंदी में आप ज़रा उसको सुन लिए, तो हो सकता है कि मैं उन मिस्टेक्स को दूर करने की कोशिश करूँगा। तो निजी उद्योगों को बढ़ावा दिया गया और सार्वजनिक उद्योगों को बंद कर दिया गया। दूसरा, सरकारी उद्योगों को कम से कम कीमत पर बेच दिया गया। ये सोवियत संघ की बात कर रहा हूँ मैं, सोवियत संघ पर इसके क्या प्रभाव पड़े, और इसे सबसे बड़ी दुनिया ही गराज सेल कहा जाता है। गराज सेल की एक क्वेश्चन आता है, गराज सेल किसे कहा जाता है? फटाफट जो सरकारी उद्योग थे उनको बेचा जाना बहुत कम कीमत पर, इसको गराज सेल कहा गया। कृषि क्योंकि सरकारी क्षेत्र के अंतर्गत आती थी, उसका निजीकरण कर दिया गया और इससे क्या हुआ, असमानता में वृद्धि हुई क्योंकि इससे केवल और केवल धनी लोगों को लाभ हुआ। शॉक थेरेपी के निजीकरण से इस क्षेत्र के अधिकतर उद्योगों पर पश्चिमी देशों के लोगों का नियंत्रण स्थापित हो गया। आज आप दुनिया की चार और पांच बड़ी कंपनियां निकाल कर देख लीजिए, अमेरिकन कंपनियां आपको मिलेंगी जो चार और पांच कंपनियां हैं। और इसकी जो पटकथा है यानी इसका जो कॉन्सेप्ट है, इसकी जो राइटिंग है, वो लिखनी शुरू कर दी थी अमेरिका ने 1945 में ही, और अंत आते आते 1990 और उन्नीस सौ बानवे के अंदर इन्होंने पूरी तरीके से पूरी दुनिया पर अपना कब्जा स्थापित कर लिया। आप मैकडी से लेकर कोका कोला, इन सभी कंपनियों की अगर आप बात कर लोगे, सारी कंपनियां जो है अमेरिकन कंपनियां हैं और इनका कब्जा आज विश्व के गरीब से गरीब देशों के अंदर भी है। अमेरिका आज दुनिया का सबसे बड़ा व्यापारिक देश है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं बच्चों, सोवियत संघ के विघटन के कोई तीन प्रमुख परिणाम बताने हैं। तो इससे पहले वाली वीडियो में हमने डिस्कस किया था सोवियत संघ के विघटन के कारण। इस वाली वीडियो में हम डिस्कस करेंगे सोवियत संघ के विघटन के परिणाम, यानी दुनिया में इसके क्या-क्या परिणाम हुए। सबसे पहले तो क्या हुआ, दूसरी दुनिया का अंत हो गया। अब ये जो एक कन्फ्यूज़न का भाव था कि दुनिया सोवियत प्रणाली को अपनाए या अमेरिकन प्रणाली को अपनाए, पूरी तरीके से इस क्वेश्चन पे विराम लग गया।
और ये समझ में आ गया कि केवल और केवल अमेरिकन प्रणाली ही बेहतर है। दूसरा, एक ध्रुवीयता का उदय हो गया। इसमें यूएसए एक महाशक्ति बनकर उभरा और उसने जो दो संस्थाएं वर्ल्ड बैंक और इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड बनाई थी वो आज भी प्रभाव में है और दुनिया को उन्होंने अपनी चपेट में ले लिया है। इसको नव उपनिवेशवाद कहा जाता है। नव उपनिवेशवाद का मतलब होता है बच्चों जिसमें आर्थिक रूप से किसी देश को अपना गुलाम बनाया जाता है, उसको बोलते हैं नव उपनिवेशवाद। नए नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं, नए स्वतंत्र देशों का उदय हुआ क्योंकि सोवियत संघ का विघटन हो गया था तो सोवियत संघ से अलग होकर बहुत सारे नए नए देश बने जिनमें से बहुत सारे नाटो में शामिल हो गए जबकि कुछ यूरोपीय संघ से जुड़ गए और कुछ देशों के आज भी रूस और चीन के साथ घनिष्ठ संबंध बरकरार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं बच्चों, सोवियत संघ के विघटन के बाद नए राष्ट्र में संघर्ष और तनाव बना हुआ है, स्पष्ट करें। यानी सोवियत संघ से अलग होने के बाद भी जो बहुत सारे देश थे उनमें आज भी प्रॉब्लम्स एज it is हैं। उनको लगता था कि सोवियत संघ से अलग होने के बाद वो लोकतंत्र को अपनाएंगे या किसी तरीके से उनके देश में हालात काबू में आ जाएंगे, तो वैसा नहीं हुआ। यहाँ पर मैं कुछ देशों का जिक्र आपसे कर रहा हूँ जहाँ जहाँ आज भी प्रॉब्लम चल रही हैं। रूस का एक इलाका है चेचन्या, जहाँ अलगाववाद और हिंसक आंदोलन चल रहे हैं और उसको दबाने के लिए निरंतर सैनिक शक्ति का प्रयोग किया जाता है। दूसरा, तजाकिस्तान दस वर्षों तक गृह युद्ध से प्रभावित रहा। अजरबैजान में के एक क्षेत्र के लोग आर्मेनिया मिलना चाहते हैं। जॉर्जिया में लोग सरकार के विरुद्ध आंदोलन चला रहे हैं और नए नए बने राष्ट्रों में जल के बंटवारे को लेकर विवाद है। तो ये थे बच्चों आज के क्वेश्चन जो हमने डिस्कस किए। अगली वीडियो आप वेट कीजिएगा, अगली वीडियो में ये चैप्टर आपका फिनिश हो जाएगा और उसके बाद मैं लेके आऊँगा आपके लिए वन लाइनर, चार चैप्टर के वन लाइनर डिस्कस करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर कर, लाइक कर दीजिएगा, बहुत अच्छी लगी हो तो शेयर कर दीजिएगा। Thank you, thank you so much.